बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. Next हम बात करते हैं index मेथड की। हमने लास्ट वीडियो में फाइंड का मेथड डिस्कस किया, थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लें कि फाइंड का मेथड क्या कर रहा था। आपकी स्ट्रिंग में से स्पेसिफिक करेक्टर और स्ट्रिंग का जो पार्ट वर्ड है उसको फाइंड करके बताता था कि फर्स्ट अकरेंस कहाँ पे है, यानी कि उसका आपको index दे दिया जाता था। हमारे पास एक और मेथड है index का। index का मेथड भी सेम वही काम करता है, लेकिन एक डिफरेंस है। वो क्या है वो आइए यहाँ पे देखते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे एक स्ट्रिंग ले ली, सेम वही जो हमने लास्ट वीडियो में यूज की थी। हम यहाँ पे इसको प्रिंट करवाते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं मेथड कौन सा यूज कर रहा हूं, डॉट index के नाम से। हम यहाँ पे कोई भी करेक्टर, कोई भी वर्ड स्ट्रिंग का सर्च कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, सपोज मैंने यहाँ पे वर्ड राइट किया लिव, इसको यहाँ पे रन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे आंसर आ रहा है टू, यानी कि आपकी स्ट्रिंग में जो लिव का वर्ड है ये टू index पे पड़ा है, ज़ीरो वन एंड टू। अगर मैं यहाँ पे सपोज इसको चेंज करता हूँ, इन कर देता हूँ, इसको रन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे आंसर आ रहा है सेवन। ठीक है, फाइंड का मेथड भी यही काम कर रहा था, लेकिन अब फर्क क्या है? फर्क ये है कि फाइंड के मेथड में अगर तो करेक्टर या स्ट्रिंग नहीं फाइंड होती थी तो हमारे पास यहां पे रिटर्न में माइनस वन आता था, लेकिन अगर तो index का मेथड यूज किया जाए, सपोज मैंने यहां पे राइट किया एंड, ये ऐसी स्ट्रिंग है जो कि इस स्ट्रिंग में मौजूद नहीं है, हमारे पास अब यहां पे रिटर्न में माइनस वन नहीं आएगा बल्कि एरर यानी कि एक्सेप्शन आएगी। इसको मैं रन करता हूं तो आप लोग यहां पे देख सकते हैं कि हमारे पास यहां पे ट्रेस बैक का एक एरर आया जिसको एक्सेप्शन का नाम दिया जाता है। तो ये एक मेन डिफरेंस है index मेथड में और फाइंड मेथड में। अगर पैरामीटर की बात की जाए तो सेम उसी तरीके से यहां पे आप वैल्यू का पैरामीटर यूज कर सकते हैं। सपोज मैं यहां पे आई राइट करता हूं, उसके बाद कॉमा, इस तरीके से, ठीक है। मैंने कहा पोजीशन नंबर फाइव से पोजीशन नंबर टेन के दरमियान देखें कि आई की फर्स्ट अकरेंस कहां पे है। इसको रन करते हैं, जैसे ही रन करेंगे तो हमारे पास यहां पे आंसर क्या आ रहा है, सेवन। यानी कि मैंने यहां पे स्पेसिफिक कर दिया कि इस पोजीशन से इस पोजीशन के दरमियान देखना आई कहां पे आता है, तो फर्स्ट अकरेंस यहां पे ये आ रही है, ठीक है। चूंकि मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग वैल्यू और एंडिंग वैल्यू दी हुई है, इस वजह से मेरे पास यहाँ पे आंसर क्या है, सेवन। तो माइंड में रखना है कि फाइंड का मेथड और index का मेथड दोनों में सिर्फ एक फ़र्क है कि फाइंड का मेथड आपको रिटर्न में माइनस वन देता है अगर तो उसको स्ट्रिंग नहीं मिलती, जबकि जो index का मेथड है वो आपको यहाँ पे एक्सेप्शन एरर देता है जब उसको यहाँ पे स्ट्रिंग नहीं मिलती। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे नेक्स्ट मेथड है जिसको नाम दिया जाता है इज अल्फा न्यूमेरिक। ये क्या करता है, ये आपकी स्ट्रिंग को चेक करता है कि क्या आपकी स्ट्रिंग में अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स हैं या कोई और भी है। अल्फा न्यूमेरिक से क्या मुराद है? अल्फा न्यूमेरिक से मुराद होता है ए टू जी और इसी तरीके से जीरो टू नाइन। आपकी जो स्ट्रिंग है वो ए टू जी और जीरो टू नाइन का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, उसके अलावा कोई भी करेक्टर, स्पेशल करेक्टर, स्पेसिस कुछ भी नहीं होना चाहिए। अगर तो मैं यहां पे मेथड यूज करता हूं, सपोज इज अल्फान्यूमेरिक, ये हमारे पास मेथड है, इसका यहां पे कोई भी पैरामीटर नहीं होता, ठीक है। अगर तो मैं इसको रन करूंगा तो हमारे पास यहां पे आंसर ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में आता है। तो मेरे पास आंसर क्या आया, फॉल्स। क्यों? क्योंकि यहां पे स्पेसिस भी हैं, कॉमा भी है और ये फुल स्टॉप भी है। हम एक काम करते हैं, हम इनको रिमूव करते हैं, स्ट्रिंग को फिलहाल मैं इस फॉर्म में राइट कर लेता हूं पाकिस्तान। अगर मैं इसको रन करता हूं तो यहां पे आप लोग देखें कि हमारे पास आंसर क्या आया, ट्रू। यानी कि आपकी जो स्ट्रिंग है या तो उसके अंदर अल्फाबेट्स होने चाहिए ए टू जी, या उसके अंदर कोई नंबर हो सकता है। सपोज मैंने यहां पे राइट कर लिया, फर्ज करें वन टू थ्री, इसको हम जैसे ही रन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे आंसर स्टिल ट्रू आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे स्पेस एक ऐड कर देता हूं, अब इसको रन करें, आंसर क्या आया, फॉल्स। तो स्पेस या कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यहां पे यूज नहीं किया जा सकता। तो इस तरीके से हम इस मेथड को यूज करते हैं इज अल्फान्यूमेरिक, जो कि हमें चेक करके बताता है कि ये स्ट्रिंग अल्फान्यूमेरिक है या नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे एक मेथड है जिसको नाम दिया जाता है format का। सपोज मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग ले लेता हूं, फर्ज करते हैं आई लिव इन, यहां पे मैं ले लेता हूं इस तरीके से करली ब्रेसेस, ठीक है। यहां पे हम मेथड यूज करते हैं format का, और यहां पे अब हमने वैल्यू देनी है। वैल्यू से क्या मुराद है, देखिए मैंने यहां पे राइट किया आई लिव इन और मैंने यहां पे करली ब्रेसेस, इसको नाम दिया था प्लेस होल्डर का, कि मैं चाहता हूं कि जो वैल्यू मैं यहां पे लिखूं वो यहां पे प्लेस हो जानी चाहिए। चलें देखते हैं किस तरीके से। मैंने यहां पे राइट कर दिया, फर्ज करें पाकिस्तान। अब देखिएगा जैसे ही हम इसको रन करते हैं तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आंसर है आई लिव इन पाकिस्तान, ठीक है। यहां पे खुद से ये वाली जो वैल्यू है ये format होके आ चुकी है। चलें एक और काम करते हैं, मल्टीपल वैल्यूज यहां पे यूज की जा सकती हैं। सपोज मैंने यहां पे कॉमा लगाया, उसके बाद राइट कर देता हूं, फर्ज करते हैं My city name is suppose, यहाँ पे अगेन मैंने करली ब्रेसेस यानी कि प्लेस होल्डर यूज कर लिया। यहाँ पे कॉमा लगाते हैं, यहाँ पे मैं एक और स्ट्रिंग लेता हूँ, फर्ज करते हैं एफ एस डी, इस तरीके से राइट कर देते हैं। अब इसको अगर मैं रन करूं तो हमारे पास अब आंसर देखिएगा क्या आया, I live in Pakistan, my city name is F S D, यानी कि फैसलाबाद। अब क्या हुआ, दो वैल्यूज मैंने प्लेस की हैं, पाकिस्तान यहाँ पे आ गई, एफ एस डी मेरे पास यहाँ पे आ गई। तो इस तरीके से हम जितनी मर्जी वैल्यूज यहाँ पे यूज कर सकते हैं। format का मेथड क्या करता है, स्ट्रिंग की फॉर्मेटिंग करता है। अच्छा, यहाँ पे कुछ डिफरेंट तरीके से भी इन वैल्यूज को एक्सेस किया जा सकता है। किस तरीके से, हम यहाँ पे वेरिएबल का नेम भी यूज़ कर सकते हैं। अगर तो वेरिएबल नेम मैं इसके लिए यूज़ करना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे राइट कर लिया कंट्री के लिए, फ़र्ज़ करते हैं सी टी आर राइट कर लिया, और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे राइट कर दिया, सपोज इसके लिए मैं वेरिएबल ले लेता हूँ सिटी इज इक्वल टू, ठीक है जी, इसको हम सिटी में राइट कर देते हैं, और यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ इस तरीके से वेरिएबल का नेम। अब अगर इसको रन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे आंसर आ रहा है I live in Pakistan, my city name is Faisalabad. मतलब ये कि आप इस तरीके से भी राइट कर सकते हैं। इसी तरीके से हम यहाँ पे index को भी यूज़ कर सकते हैं। सपोज वेरिएबल की जगह मैंने यहाँ पे index राइट कर दिया ज़ीरो, और यहाँ पे सपोज मैंने index राइट कर दिया वन। इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ वेरिएबल को। इस तरीके से दो मैंने स्ट्रिंग ली हैं, ज़ीरो index पे मुझे ये स्ट्रिंग चाहिए, वन index पे ये चाहिए। इसको रन करते हैं तो हमारे पास आंसर इस तरीके से फिर भी आ जाएगा। ठीक है, लास्ट पॉइंट यहाँ पे हम डिफरेंट फॉर्मेटिंग की टाइप्स यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। क्या मतलब है इस चीज़ का, सपोज मैं यहाँ पे कुछ भी राइट कर लेता हूँ फॉर सेल फ़र्ज़ करते हैं, और यहाँ पे मुझे एक प्लेस होल्डर चाहिए लेकिन उसकी स्पेसिफिक फॉर्मेटिंग होनी चाहिए। क्या मतलब है, मैंने यहाँ पे फ़र्ज़ करें राइट किया प्राइस कॉलन डॉट, फ़र्ज़ करते हैं मैं राइट कर लेता हूँ टू एफ। उसके बाद यहाँ पे जो प्लेस होल्डर के लिए हमने वैल्यू लेनी है, फ़र्ज़ करें मैं यहाँ पे राइट करता हूँ प्राइस इज इक्वल टू, और यहाँ पे मैं वैल्यू ले लेता हूँ थर्टी या ट्वेंटी फाइव वैल्यू ले लेते हैं। अब यहाँ पे जो मैंने टू एफ यूज़ किया है उसके बाद मैंने ये पॉइंट यूज़ किया है। फिलहाल आप देखें कि हमारे पास आउटपुट यहाँ पे क्या आती है, उसके बाद इसको डिस्कस करते हैं। मेरे पास यहाँ पे आंसर क्या आया, फॉर सेल। यहाँ पे मुझे कोई इंटीजर वैल्यू चाहिए थी, मैंने यहाँ पे 25 प्राइस की वैल्यू क्या आ गई 25 आई, लेकिन यहाँ पे मेरे पास पॉइंट के बाद दो दफ़ा आपको यहाँ पे ज़ीरो नज़र आ रहा है। ये बेसिकली यहाँ पे इंडिकेशन है कि मुझे पॉइंट के बाद टू डेसिमल पॉइंट तक फॉर्मेटिंग करनी है।
ठीक है, चलें मैं इसको चेंज करता हूँ। फ़र्ज़ करते हैं मैं यहाँ पे थ्री एफ यूज़ करता हूँ, इसको रन करें तो मेरे पास यहाँ पे आंसर पॉइंट के बाद थ्री टाइम ज़ीरो यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे एफ से मुराद ये है फिक्स पॉइंट नंबर फॉर्मेट, यानी कि आप डेसिमल पॉइंट के बाद कितनी वैल्यूज़ लेना चाहते हैं वो आपने यहाँ पे मेंशन करना होता है। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। दुआ में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।